नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इक्कीस अक्टूबर गुरुवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। हर साल इक्कीस अक्टूबर को शहीद पुलिसकर्मियों की याद में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में आज डी जी पी और अन्य पुलिस अफसर पुलिस अकादमी पहुंचे और शहीद साथियों को याद किया। आर पी ए स्थित शहीद स्मारक पर शहीद पुलिसकर्मियों को श्रद्धांजलि देने के बाद पुलिस टीमों द्वारा शहीद साथियों को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। अतिरिक्त महानिदेशक पुलिस सौरभ श्रीवास्तव ने बताया कि पुलिस शहीद दिवस के अवसर पर पुलिस आयुक्तालय जयपुर एवं चौथी व पांचवीं बटालियन आर ए सी की टुकड़ी ने गार्ड ऑफ ऑनर दिया। आने वाले पाँच दिन में राजस्थान में दो बड़ी परीक्षाएं होने जा रही है। इन परीक्षाओं में नकल की सेंध नहीं लगे, इसके लिए पुलिस और अन्य एजेंसियां प्रयासरत है। लेकिन इस बीच नकल के दो सबसे बड़े मास्टरमाइंड अभी तक गायब हैं। उनकी तलाश में हर जिले और पड़ोसी राज्यों में छापेमारी की जा रही है, लेकिन उनका सुराग तक नहीं लग सका है। इस बीच आने वाले दिनों में होने वाली परीक्षाओं को लेकर परीक्षा कराने वाली एजेंसियां भी चिंता में हैं कि कहीं परीक्षा में फिर से नकल की सेंध नहीं लग जाए। दोनों परीक्षाएं डर के साए में हैं। राजस्थान वासियों को तेल कंपनियों के आज के फैसले से बड़ा झटका लगा है। गुरुवार को एक बार फिर तेल कंपनियों ने पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए हैं। इक्कीस दिन में सोलहवीं बार पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने से उपभोक्ता काफ़ी परेशान हैं और उनकी जेब का भार बढ़ गया है। आज राजस्थान में पेट्रोल छत्तीस पैसे और डीजल अड़तीस पैसे महंगा हुआ है। आज पेट्रोल के दाम एक सौ तेरह रुपये चौहत्तर पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल के दाम एक सौ चार रुपये छियानवे पैसे प्रति लीटर है। चोरी के लिए फ्लाइट से एक शहर से दूसरे शहर में जाने वाले एक हिस्ट्री शीटर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अलवर पुलिस का इनामी और महाराष्ट्र पुलिस का हिस्ट्री शीटर है, जिसे हरियाणा से गिरफ्तार किया गया है। बदमाश महाराष्ट्र के नंदुरबार का रहने वाला है। बदमाश ने गुजरात, हरियाणा, राजस्थान और महाराष्ट्र में करीब एक करोड़ रुपए की चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। हाथ पर टैटू रखता है, खुद को मॉडल की तरह दिखाने का प्रयास करता है। बड़े बड़े होटल्स में रहने का शौकीन भी है। अजमेर जिले के पुष्कर में भरने वाला पशु मेला इस साल चौदह दिन का होगा। कोरोना गाइडलाइन को लेकर जारी निर्देशों के बाद पशुपालन विभाग एवं जिला प्रशासन ने आठ नवंबर से इक्कीस नवंबर तक मेला आयोजित करने का निर्णय लिया है। हर साल होने वाले सांस्कृतिक कार्यक्रम और प्रतियोगिताएं इस साल भी नहीं होंगी, केवल पशुओं की खरीद फरोख्त होगी। मेले में कोविड गाइडलाइन के अनुरूप दो सौ जनों की मौजूदगी की शर्त की पालना करना प्रशासन के लिए चुनौती होगा। करवा चौथ महिलाओं का विशेष त्यौहार है। दिन भर बिना पानी पिए अपने पति की लंबी आयु के लिए महिलाएं व्रत रखती हैं, लेकिन इस बार व्रत के साथ खड़े रहकर पटवार परीक्षा में वीक्षक की ड्यूटी देनी होगी। राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड की ओर से होने वाली परीक्षा में बोर्ड ने शिक्षा विभाग में कार्यरत महिला शिक्षिकाओं की ड्यूटी बतौर वीक्षक लगाई है। दो पारियों में होने वाली इस परीक्षा में उन्हें दिन भर खड़े रहकर ड्यूटी देनी होगी।
भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे गुरुवार सुबह विमान से जोधपुर पहुंची। जोधपुर पहुंचने पर एयरपोर्ट पर उनके स्वागत के लिए भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की जोरदार भीड़ उमड़ पड़ी। भाजपा के शहर जिलाध्यक्ष देवेंद्र जोशी के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने जयपुर एयरपोर्ट के निजीकरण करने का विरोध किया। साथ ही एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के प्लेन को लौटते वक्त रोके रखने पर नाराजगी जाहिर की। उन्होंने कहा कि पहली बार ऐसा हुआ है जब चीफ मिनिस्टर के प्लेन को लौटते समय काफ़ी देर तक रोके रखा। यह गहलोत का नहीं, राजस्थान का अपमान है। वे केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की मां के निधन पर शोक व्यक्त करने जोधपुर आए थे। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे एयरपोर्ट से सीधे केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के अजीत कॉलोनी स्थित निवास स्थान पहुंची। यहां उन्होंने शेखावत की माता मोहन कंवर के निधन पर संवेदना प्रकट की और उनकी तस्वीर पर पुष्पांजलि अर्पित की। इस दौरान उन्होंने शेखावत के पिता से भी मुलाकात कर शोक जताया। वसुंधरा राजे का पूर्व मंत्री महिपाल मदेरना के पैतृक गांव चाड़ी जाकर उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने का कार्यक्रम भी प्रस्तावित है। राज्य में अगस्त से अक्टूबर के बीच हुए टीचर्स सहित कर्मचारियों के ट्रांसफर का शिक्षा विभाग ने लेखा जोखा तैयार करने का निर्णय किया है। राज्य के सभी जिला शिक्षा अधिकारियों से पूछा गया है कि उन्होंने अगस्त से अक्टूबर के बीच किस किस टीचर व कार्मिक का ट्रांसफर या फिर पोस्टिंग की है, उसकी रिपोर्ट दें। इस दौरान नियम विरुद्ध और बिना स्वीकृति के ट्रांसफर किए गए हैं तो कार्रवाई की जाए। जोधपुर शहर में शरद पूर्णिमा श्रद्धापूर्वक मनाई गई। इस अवसर पर रातानाड़ा स्थित श्री कृष्ण मंदिर में एक सौ एक किलो दूध की खीर बनाकर रात्रि में चंद्रमा की किरणों में रखी गई। आज सुबह ठाकुर जी को इस खीर का भोग लगाकर भक्तों में प्रसाद स्वरूप वितरण किया गया। मंदिर के पुजारी हरिभाई गोस्वामी ने बताया कि शरद पूर्णिमा पर राधा व कान्हा जी की शरद रात्रि रास झांकी सजाई गई। प्रदेश में तेईस और चौबीस अक्टूबर को होने वाली पटवारी भर्ती परीक्षा देने के लिए बीकानेर से तीस हजार एक सौ चौबीस युवा दूसरे जिलों में जाएंगे। इन युवाओं को सेंटर्स तक पहुंचाने के लिए रोडवेज के पास है महज सौ बसें, जबकि आवश्यकता तीन सौ पच्चीस की है। इसके लिए प्रशासन ने प्राइवेट बसों का अधिग्रहण किया है। बीकानेर में चौपन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। बीकानेर से जोधपुर पंद्रह हजार पचास, हनुमानगढ़ आठ हजार एक सौ इकसठ, श्रीगंगानगर तीन हजार सात सौ चौरानवे और जयपुर तीन हजार एक सौ सैंतीस, कुल तीस हजार एक सौ बयालीस अभ्यर्थी परीक्षा देने के लिए जाएंगे। देसी घी की सबसे अधिक खपत के लिए प्रसिद्ध जोधपुर में मिलावट व नकली घी धड़ल्ले से बिक रहा है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की एक टीम ने कुड़ी हाउसिंग बोर्ड स्थित श्री बालाजी ट्रेडिंग कंपनी से मिलावट के संदेह से डेयरी मिल्क और कन्हैया गोल्ड ब्रांड पाँच सौ इकहत्तर लीटर घी सीज किया। हालांकि जांच के बाद ही पता चल पाएगी कि ये असली है या नकली। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बलवंत मंडा ने बताया कि इस घी के सैंपल को लेकर खाद्य प्रयोगशाला भिजवाया जाएगा। जांच के पश्चात यदि मिलावटी पाया जाता है तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाएगी।
रीट लेवल वन में केवल बी एस टी सी योग्यताधारियों को शामिल किए जाने और बी एड डिग्री धारियों को बाहर रखे जाने की मांग को लेकर शहीद स्मारक पर बी एस टी सी अभ्यर्थियों का अनशन लगातार जारी है। पिछले चार दिनों से अनशन पर बैठे दो अभ्यर्थियों की तबीयत बिगड़ने के कारण उन्हें एस एम एस अस्पताल में कल देर रात को भर्ती करवाया गया था, लेकिन अस्पताल में भी दोनों ने अनशन जारी रखने का ऐलान किया है। उनका कहना है कि मांग पूरी नहीं होने तक वो अपना अनशन जारी रखेंगे। देश भर में कोरोना टीकाकरण का आंकड़ा सौ करोड़ के पार होने की खुशी राजस्थान के भाजपा नेताओं पर भी दिखाई देने लगी है। पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने इस उपलब्धि पर खुशी जाहिर करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कोरोना के विरुद्ध छेड़े गए अभियान में शामिल तमाम कोरोना वॉरियर्स का आभार जताया है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने कहा है, कोरोना काल की विषम परिस्थितियों के बीच शुरू हुए इस अभियान में सौ करोड़ टीकाकरण की उपलब्धि हासिल करना किसी चमत्कार से कम नहीं है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।